नमस्कार, कैसे हैं आप? नीतीश कुमार फिर से पलट गए, इसमें कोई खबर नहीं है। तेजस्वी यादव ने विधानसभा में उनकी जलालत की और कहा कि मोदी जी गारंटी देते हैं, कहते हैं कि मोदी की गारंटी गारंटी पूरी होने की गारंटी है, तो क्या मोदी अपने समर्थकों को ये गारंटी देंगे कि नीतीश अब की बार नहीं पलटेंगे, फिर नहीं पलटेंगे? चचा कह कह के तेजस्वी ने विधानसभा के अंदर नीतीश कुमार का जबरदस्त अपमान किया। अपमान की घूंट पीकर नीतीश कुमार अब बुलडोजर बाबा बनने लगे हैं। सत्ता में आरजेडी रहे या ना रहे, आरजेडी के नेताओं का खौफ रहा। जंगल राज इसीलिए बिहार को कहा जाता रहा कि जब तक लालू यादव सत्ता में रहे उनके सालों का खौफ रहा। साधु यादव का खौफ, सुभाष यादव का खौफ। एक समय में ऐसा था कि लालू की बेटी बेटियों की जब शादी होती थी तो कहते हैं कि पटना के जितने भी शोरूम हैं कार के, वो खाली करा लिए जाते थे बारातियों के लिए। लोग डरते थे नई कार खरीदने से। नीतीश कुमार जब सत्ता में आए तो उन्हें उन्होंने एक भरोसा दिया था और इसीलिए उस भरोसे को पालन करने लगे तो सुशासन बाबू कहलाने लगे। भ्रष्टाचारियों पर नीतीश कुमार अंकुश लगाने लगे। लेकिन नीतीश का ये सुशासन बाबू का चरित्र बहुत कम दिन रहा, क्योंकि बिहार में लालू यादव के कुनबों का जो खौफ रहा, जंगल राज का जो आतंक रहा, उसका डर इतना प्रभावशाली रहा कि नीतीश के कुछ दिनों के सुशासन में ही लोगों को लगा कि बिहार बदल रहा है। फिर नीतीश पलटी मार के इधर से उधर, इधर से उधर होते रहे और बिहार का चरित्र बदल नहीं पाया कि बिहार में कोई एक पैसा भी इन्वेस्टमेंट कर सके। नीतीश सुशासन बाबू कहलाते रहे, लेकिन बिहार में सुशासन का चरित्र बहुत बदलता हुआ दिखा नहीं। लेकिन जब भी नीतीश कुमार लालू यादव की पार्टी के साथ सरकार बनाने लगे, सुशासन के बदले कुशासन और जंगल राज का चरित्र दिखने लगा। अब की बार नीतीश कुमार पलटे हैं तो वो रुख एकदम से बदलता हुआ दिखाई दे रहा है। लंबे समय से बिहार में लालू यादव या उनकी बीबी की सरकार नहीं है, लेकिन इसके बावजूद लालू यादव का बाल बांका नहीं हुआ, उनके कुनबों पर कोई असर नहीं हुआ, भले ही उनका आतंक कुछ कम हो गया हो।
लालू यादव के सालों का आतंक उस दौर में लोग आज भी सोच करके रूह उनकी कांप जाती है कि साधु यादव का आतंक कैसा था, सुभाष यादव का आतंक कैसा था। दरअसल भ्रष्टाचार की पूरी छूट थी। बिहार में बालू माफियाओं का ऐसा आतंक हुआ करता था कि उस कि लालू यादव के साले और लालू यादव के लोग ही बालू माफियागिरी का धंधा कर सकते हैं, जमीन का धंधा कर सकते हैं। जिस जमीन को छू दिया लालू के कुनबों ने, वो उसका हो गया। यह सिलसिला जारी रहा और लालू के सालों ने करोड़ों की संपत्ति बना ली। सत्ता भले ही लालू की रही हो या नीतीश की, इन लोगों पे कोई फर्क नहीं पड़ रहा था। लेकिन अब की बार नीतीश की पलटी मारते ही सुभाष यादव लालू यादव के दुलरुआ साले के घर कुर्की के लिए बिहार पुलिस पहुंची। दरअसल कुर्की का नोटिस सुभाष यादव के घर चस्पा कर दिया गया था। सुभाष यादव लंबे समय से भगौड़ा थे और भगौड़ा वही होता है जो सत्ता का संरक्षण पाता है, वरना किसी राज्य में यदि पुलिस चाह ले तो कोई भगौड़ा नहीं होता। सुभाष यादव लंबे समय से भगौड़ा थे, तब भी जब उनके जीजाजी की सरकार नीतीश बाबू के साथ थी। तो अब की बार पलटने से ऐसा क्या हो गया? वैसे सुभाष यादव और लालू यादव के संबंध, लालू यादव के बड़े साले साधु यादव और लालू यादव के संबंध कई सालों से अच्छे नहीं हैं। कंस मामा कहा जाता है इन लोगों को, जो कभी प्रिय मामा थे, जिनने लालू यादव के बेटों को अपने गोद में खिलाया। कई बार सुभाष यादव और साधु यादव तो मुखर होकर के सामने आते हैं कि हमारा दीदी से कोई रिश्ता नहीं है, जिसको हमने गोद में खिलाया हमें गाली दे रहे हैं। यह कहानी इसलिए कि इस बात को समझिए कि अब की बार नीतीश के पलटने का खौफ किस कदर लालू कुनबे में है। भले ही लालू यादव से रिलेशन सुभाष यादव, साधु यादव के खराब हो गए हों, लेकिन उनके घर कुर्की करने बिहार पुलिस पहुंचे, इतनी औकात बिहार पुलिस की कभी नहीं हुई। नीतीश कुमार सत्ता हासिल किया और उन्होंने चैलेंज दिया कि अब अब लालू के कुनबों को, उनके भ्रष्टाचार के आतंक को छोड़ा नहीं जाएगा। नीतीश कुमार इस बार अपमान का घूंट पीकर आए हैं। तो बिहार की जनता को यह लग रहा है कि बिहार में आतंक राज, जंगल राज से मुक्ति मिलेगी। दरअसल 31 जनवरी 2024 को एक कुर्की चस्पा किया गया सुभाष यादव के घर पे, और जो ही कुर्की चस्पा किया गया, जो लंबे समय से भगौड़ा था सुभाष यादव, उसने पटना में सरेंडर कर दिया। और पटना में सरेंडर करते ही आरजेडी के लोगों ने हल्ला बोल करना शुरू कर दिया कि जब हमारे नेता ने सरेंडर कर दिया है तो फिर कुर्की क्यों? बिहार पुलिस बैरंग वापस आई। लेकिन यह दिखाता है कि सुभाष यादव के अंदर खौफ किस कदर हुआ, जो बिहार में रह करके ही अपनी जनता के बीच हुआ करता था, वो भगौड़ा था। अदालत के आदेश के बाद भी सुभाष यादव पेश नहीं होता था। सबको पता था कि सुभाष यादव पटना में रहते हैं, गोपालगंज में आते जाते रहते हैं, बिहार में भ्रमण करते रहते हैं, लेकिन उनके ऊपर कभी कोई कार्रवाई नहीं हुई। बिहार में आतंक का, गुंडा राज का जो सबसे बड़ा सेंटर पॉइंट है वो बालू माफिया का है, जमीन माफियाओं का है। बिहार में बालू के अलावा कुछ मिलता नहीं, इस लिहाज से कि बालू माफियाओं के द्वारा सत्ता चलती है। यही सुभाष यादव की कंपनी है, ब्रांड्स कंस्ट्रक्शन प्राइवेट लिमिटेड, और राबड़ी देवी की कई फ्लैट्स उसमें हैं। मतलब सुभाष यादव फ्लैट्स बनवाते हैं, राबड़ी देवी को गिफ्ट मिल जाता है और राबड़ी और उनके लोग फिर उसे बेच देते हैं। लालू यादव की मां मर्चिया देवी के नाम से भी कॉम्प्लेक्स है। ये लोग, इन लोगों का यही काम था कि ये लोग अवैध धंधा करते थे, फिर पूंजी का साम्राज्य होता था और सत्ता में ठसक होती थी। बिहार जब पूरा देश प्रगति के राह पर चल रहा था, बिहार बैकवर्ड की तरफ जा रहा था। बिहार के लोग भगौड़े होते रह गए लालू के इन्हीं कुनबों के आतंक से। जैसा मैंने कहा कि सुभाष यादव और साल, साधु यादव लालू यादव के साले हुआ करते थे। सही मायने में कहा जाता था कि जंगल राज की शुरुआती दौर में सरकार सुभाष यादव और साधु यादव ही चलाते थे। इनका खौफ था, आतंक था, लोग डरते थे। एक फिल्म बनाया गया प्रकाश झा के द्वारा, गंगाजल कहते हैं, उसमें सब कुछ पूरा चरित्र सुभाष यादव और साधु यादव के बारे में ही है और प्रत्यक्ष रूप से। इस पर कई आपत्तियां भी हुई, लेकिन कुछ भी फर्क नहीं पड़ा। जब से जीजाजी के साथ संबंध खराब हुए, प्रभाव ज्यादा हो गया। दरअसल ये माना जा रहा था कि लालू यादव की बेटियां ज्यादा थी। सुभाष यादव और साधु यादव को लगता था कि लालू के बाद सत्ता उनके हाथ में आएगी। जब राबड़ी देवी चीफ मिनिस्टर बनी तो सीधा प्रभाव उन लोगों का हो गया। धीरे धीरे वो सत्ता पर काबिज होना चाहते थे। लालू यादव ये अधिकार नहीं देना चाहते थे, इसीलिए इन दोनों सालाओं से उनके रिश्ते तो खराब हुए, लेकिन इन दोनों सालाओं पर कानून के हाथ पड़ सके लालू ने ऐसा होने नहीं दिया। अब नीतीश अपमान की घूंट पीकर आए हैं और प्रधानमंत्री मोदी ने देश को यह भरोसा दिलाया है कि कोई भी भ्रष्टाचारी बच नहीं पाएगा। तो लालू यादव का भ्रष्टाचार तो दिखता है कि उन्होंने पूरे बिहार में चारा घोटाला किया, लूटा, उसके बाद लैंड फॉर जॉब घोटाला किया, लेकिन साधु यादवों का घोटाला नहीं दिखता कि किस तरह से बिहार को लूटा गया, बिहार को आतंक का अड्डा बनाया गया। इसमें सबसे बड़ी भूमिका जिनकी है आज की तारीख में वो लालू विरोधी हो गए तो उन्हें लगता है कि वो बच जाएंगे। लेकिन नीतीश कुमार अब मुखर रूप में हैं। जैसा हमने कहा कि लालू यादव ने चाह करके भी, या फिर यूं कहें कि अपनी सालाओं को साइड तो कर दिया, सत्ता से दूर तो कर दिया, अपनी बेटाओं से बेटों से दूर तो कर दिया, लेकिन उन्हें उनका बाल बांका नहीं हुआ। अब सुभाष यादव खौफ में हैं, साधु यादव भी खौफ में होंगे। लालू के कुनबे के वो हर लोग जिन्हें लूटने की पूरी छूट थी, नीतीश के इस बदले स्वरूप से खौफ में हैं। अब नीतीश कुमार योगी आदित्यनाथ तो हो नहीं सकते, लेकिन योगी का बुलडोजर अब बिहार की सड़कों पे भी घूमने लगा है। सुभाष यादव को ये, ये खौफ एक ट्रेलर लग रहा है। ये बदले हुए नीतीश कुमार यदि मोदी के भ्रष्टाचार के खिलाफ के रथ को आगे ले जा पाए, बिहार में बेईमानों को, माफियाओं के अंदर यदि खौफ पैदा कर पाए, तो निश्चित रूप से बिहार भी बदलेगा, इसकी उम्मीद की जा रही है। यह उम्मीद इसलिए क्योंकि जब तक माफियाओं का खात्मा नहीं होगा, जैसा Uttar Pradesh में हुआ, एक एक माफिया जो सोया हुआ था, जो छुपा हुआ था, जो भगौड़ा था, उस पर जब तक सत्ता का खौफ नहीं होगा, डर नहीं होगा, तब तक बिहार का कल्याण संभव नहीं। ऐसा क्या है कि सुशासन की सरकार तो आ गई, लेकिन बिहार में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करता, कोई बड़ा व्यापारी। जो बिहारी बाहर आकर के बड़े व्यवसायी हो गए, वो अपना चौवन्नी भी बिहार में इन्वेस्ट क्यों नहीं करते? जिस दिन नीतीश का बुलडोजर योगी आदित्यनाथ के बुलडोजर का रंग ले लेगा, उस दिन ये बदलाव होगा। सुभाष यादव, लालू यादव के साले के अंदर का एक खौफ बिहार को एक नई उम्मीद दे रहा है। ये बदले हुए नीतीश कुमार का खौफ लालू के कुनबों पर अब साफ-साफ दिखाई दे रहा है। लालू चारा घोटाला के बाद लैंड फॉर जॉब में अपनी बीबी और बच्चों के साथ जेल जाएंगे, तो क्या सत्ता पर लालू के उन्हीं बालू माफियाओं सालों का कब्जा हो जाएगा, पार्टी पर उनका कब्जा हो जाएगा? तो फिर बिहार को जंगल राज से मुक्ति कैसे दिलाई जा सकती है? ऐसे में लालू के भू माफियाओं पर कानून का ये बुलडोजर खौफ पैदा कर रहा है और ये खौफ अच्छा है। ये खौफ बिहार को एक नई उम्मीद दे सकता है। ये वीडियो विश्लेषण आपको कैसा लगा, इसके कंटेंट यदि पसंद आए वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। वंदे मातरम। जय हिंद।